माया जी, आज के युवा की अगर बात करें और हिंदी साहित्य की अगर बात करें तो दोनों का आपस में कितना जुड़ाव है, कितना दोनों एक दूसरे के पास आ पा रहे हैं? कहीं सिर्फ इंग्लिश लिटरेचर की तरफ तो नहीं भाग रहे?
पहली बात तो ये कि साहित्य का किन्हीं भाषाओं से कोई विरोध नहीं है। हिंदी हो या इंग्लिश हो, सभी भाषाओं में साहित्य लिखा पढ़ा जा रहा है और निश्चित रूप से आ, लिखा जाता रहेगा। हिंदी को थोड़ा आ, जिस रूप में असर की बात आप कर रहे हैं कि भाई अंग्रेज़ी या दूसरी भाषाओं की वजह से या दूसरे माध्यमों से हिंदी भाषा के साहित्य पर कोई असर आ रहा है या उसमें कोई कमी आ रही है, तो मेरे ख्याल में आंशिक सच है ये, पूरी तरह से ठीक नहीं है ये बात। अभी भी अभी हाल ही में विश्व पुस्तक मेला था दिल्ली में। विश्व पुस्तक मेला में अलग अलग भाषाओं के अलग अलग हॉल थे जिसमें बहुत सारी अलग अलग स्टॉल्स थी किताबों की। और आप जान करके आपको अच्छा लगेगा कि नौ दिन का वो मेला था और नौ दिन में सबसे ज़्यादा भीड़ हिंदी वाले हॉल में थी, है ना। दूसरी भाषाओं और वो जो भीड़ थी उसमें सब और भी अच्छी बात यह कि उसमें सबसे ज़्यादा युवा थे, ठीक है। कुछ तो ऐसे भी थे जिन जिनको हिंदी पढ़ने में थोड़ी दिक्कत थी क्योंकि वो अंग्रेजी माध्यम से ही पढ़ाई उनकी हुई, फिर भी वो हिंदी की कुछ अच्छी किताबों के नाम सुन करके आए थे और वो किताबें ढूंढ रहे थे कि ये किताब हमको चाहिए, कहाँ मिलेगी। ये एक सुखद संकेत है। मुझे लगता है हम लोगों को भाषाओं के विरोध की नीति छोड़ करके ये सोच, अंग्रेजी और हिंदी को आमने सामने खड़ा ना करें। अंग्रेजी में भी बहुत समृद्ध साहित्य है, उसको भी पढ़ा जाना चाहिए। बल्कि अगर जो लोग अंग्रेजी में नहीं पढ़ पा रहे हैं तो उसको हिंदी में अनुदित करके पढ़ा पढ़ा जाना चाहिए। ऐसी हिंदी की बहुत सारी अच्छी चीज़ें अनुदित होकर के अंग्रेजी में पढ़ी जानी चाहिए। तो ये भाषाओं के बीच में पुल बने रहने चाहिए। हम लोग नरेश सक्सेना जी की <coughs> नरेश सक्सेना जी की एक कविता के साथ अपनी बात पूरी करना चाहता हूँ। नरेश सक्सेना जी कहते हैं कि पुल पार करने से नदी पार नहीं होती,
पुल पार करने से नदी पार नहीं होती।
नदी पार नहीं होती, नदी में धंसने से नदी पार होती है।
जब हम कविता या साहित्य की बात करते हैं तो मुझे एक चीज़ जो हमेशा महसूस होती है कि मन से आती है रचना, जो आपने कहा रचना मन से आती है, और रचना का मन कैसे बनेगा या मन में रचना का बीज कहाँ से आएगा। तो कविता या साहित्य या रचना का कोई भी उसका विधा, कोई भी विधा हो उसकी, इसकी तीन चरणों में मैं मानता हूँ प्रक्रिया होती है। पहला पहला जब हम बाहर से कुछ भीतर ग्रहण करते हैं, दूसरा हम भीतर उसे पकाते हैं, तीसरा फिर भीतर से बाहर आता है। ये एक श्रृंखला है, ये कड़ियां हैं पूरी। इसमें से कोई भी एक चीज अगर कम होगी तो कहीं कुछ गड़बड़ जरूर हो जाएगी। पहली चीज, हम बाहर से कैसे लेते हैं। बाहर से लेने का मतलब ये कि हमारी कितनी संवेदनशीलता है। हर व्यक्ति के लिए दृश्य वही है, जो कुछ है दुनिया है, आपके लिए भी वही है, मेरे लिए भी वही है, किसी और के लिए भी वही है, लेकिन आप उसे अपने तरह से रिसीव करते हैं, मैं उसे अपनी तरह से रिसीव करता हूँ। ये मेरी संवेदनशीलता है, ये आपकी संवेदनशीलता है कि आप उसे कितना गहरे तक रिसीव करते हैं। किसी को पीड़ा में आप देखते हैं, किसी को रोते हुए आप देखते हैं, किसी को चुप आप देखते हैं, यहाँ तक कि गली के जानवरों को भी आप देखते हैं, आप उसको देखकर कितना उसके साथ जुड़ जाते हैं। क्या आप उसके अंदर तक जाकर उसकी पीड़ा को अपने अंदर ले सकते हैं? इसीलिए साहित्य को कहा जाता है परकाया प्रवेश। साहित्य जो है, ऐसा कहते हैं कि साहित्य लिखने के लिए परकाया प्रवेश जरूरी। परकाया प्रवेश का मतलब इतना सही है, आप जिसको भी देख रहे हैं, दृश्य को देख रहे हैं, चाहे वो जड़ है या चेतन है, आप जड़ में भी प्रवेश करते हैं, आप मूर्तियों में भी तो प्रवेश करते हैं, आप मूर्तियों पर भी तो कविताएं लिखते हैं। कैसे लिखते हैं? क्योंकि आप मूर्ति के अंदर चले जाते हैं। आप पेड़ पे भी कविताएं लिखते हैं, आप पेड़ के अंदर चले जाते हैं, आप किसी जानवर पे कविता लिखते हैं, आप उसके अंदर चले जाते हैं, आप किसी मनुष्य पर लिखते हैं। तो ये जो परकाया प्रवेश है, ये पहली प्रक्रिया है, पहला चरण है। आप जब उसके अंदर चले जाएंगे, आप उसकी संवेदनाओं को ले लेंगे। अब दूसरा चरण, दूसरा चरण है भीतर पकना। अब भीतर पकना कैसे होगा? भीतर पकने का अर्थ ये कि आपका अपना अनुभव क्या है, आपने जो पढ़ा है अब तक, आपने परंपरा से जो ग्रहण किया है अब तक, आपने जो सुन करके, सीख करके या समझ करके या किताबों के जरिए या विद्वानों से संगत के जरिए जो आपने रिसीव किया है, वो आपका पूर्व अनुभव है। उस पूर्व अनुभव से आप उस संवेदना को पकाते हैं, पकती है उसमें, उसमें फिर अच्छे शब्द जुड़ते हैं, क्योंकि वो शब्द भी आपको तभी मिलेंगे जब आपने बहुत सारा पढ़ा है उसको या पढ़ेंगे आप। फिर जब वो पूरी तरह पक जाती है तो वो बाहर अभिव्यक्ति होती है। कहने को हम कई बार यूं भी कह देते हैं कि यार कविता मुझ पे एकदम से उतरी और मैंने लिख दी।
ये आ, एक तरह से ठीक है, लेकिन ये पूरी तरह सही नहीं है। इसको अगर अभिधात्मक रूप से समझेंगे तो गलत समझेंगे, इसको व्यंजनात्मक रूप से समझिए कि वो कविता मुझ पर उतरी तो ठीक, लेकिन उस उतरने से पहले मैंने जो ज़मीन मेरे भीतर तैयार हुई, वो ज़मीन कैसे तैयार हुई? वो ज़मीन तैयार होने की प्रक्रिया ये थी। अगर अगर मेरे भीतर ये ज़मीन तैयार ना होती, अगर मेरे भीतर ये संवेदना का परिपाक न हुआ होता, तो वो कविता मुझ पर आकर के भी मुझ तक नहीं आती। ठीक वैसे ही जैसे बीज है, बीज तो गिरेगा हर जगह, अब वो अगर बंजर ज़मीन में गिर जाएगा तो नष्ट हो जाएगा, वही अगर नम ज़मीन में गिरेगा तो पनप जाएगा। तो पहले भीतर की ज़मीन नम कैसे होगी, ये महत्वपूर्ण प्रक्रिया किसी भी कविता, किसी भी रचना की। और मुझे तो यही लगता है कि मैं ये खुद के बारे में कहना बड़ा अजीब लगता है कि मैं कैसे लिखता हूँ, क्योंकि मुझे सही बात तो ये कि मुझे खुद नहीं पता मैं कैसे लिखता हूँ। बस मैं लिख लेता हूँ, इतना ही काफ़ी है। मैं कई बार उसको यूँ भी कहता हूँ कि मैं दरअसल मैं लिखता नहीं हूँ, मैं डिक्टेशन लेता हूँ, है ना। तो हम लोग सब जो लिखने वाले हैं कुदरत से डिक्टेशन लेते हैं, हम लोग कुदरत के क्लर्क हैं, है ना, जिसको अपने आप को हम कवि कह करके खुश हो लेते हैं, हकीकत में हम कुदरत के क्लर्क हैं और हम कुदरत के प्रति इस बात के लिए शुक्रगुजार हैं कि उसने हमको इस काम के लिए चुना। बस।
कोई ऐसी <clears throat> आपकी ये अभी किताब आपने लॉन्च की, मुझमें मीठा तू है, पहले तो बड़ा सुंदर नाम इसमें इतना मीठा है, इसमें से कोई एक आप संदर्भ से समझाएंगे कि आप वो कविता के लिए आपके मन में वो कैसे उगे, कैसे बीज, वो कोई एक कविता लेके कोई उसके बारे में कोई चर्चा करें तो।
हाँ, कविता को लेकर के बात करते हैं। दरअसल एक इसमें कविता, इस किताब की शुरुआत जो है उसको भूमिका की तरह शब्द लिखा है मैंने, हालांकि वो एक वास्तव में वो कविता है, लेकिन उसका शीर्षक दिया भूमिका की तरह और उस किताब की भूमिका की तरह ही उसको इस्तेमाल किया, ठीक है ना। तो उसमें कविता की पंक्तियाँ तो बाद में आपको बताता हूँ, लेकिन उसमें मोटा मोटी एक चीज़ जो समझने की है कि कविता करती क्या है, अगर ये मुझे पता लग जाए तो मैं कविता को बेहतर जी सकता हूँ और आंक भी सकता हूँ कि क्या ये कविता मुझ पर ये काम कर रही है कि नहीं कर रही है। अगर नहीं कर रही है तो मुझे अपनी कविता पर दोबारा सोचना चाहिए। कोई कविता का हम अंतिम रूप से हम क्या चाहते हैं? अंतिम रूप से हम चाहते हैं दुनिया की बेहतरी, दुनिया की सुंदरता, दुनिया अच्छी करना। कोई भी कला का अंतिम उद्देश्य मैं जो समझता हूं, मैं विद्वानों क्या दूसरे विद्वान क्या समझते हैं मुझे नहीं मालूम, पर मैं जो एक बात जो समझता हूं ये कि किसी भी कला का अंतिम उद्देश्य है इस दुनिया को अच्छा करना, बेहतर बनाना, सुंदर बनाना, रहने लायक बनाना, ठीक है।
कविता भी उसमें शामिल है। तो अगर कोई कविता दुनिया को अच्छा बनाने के लिए है तो वो आई आई किस माध्यम से है? पहले कुदरत से बाहर से आई, संवेदना के माध्यम से। किसके पास आई? मेरे पास आई, मैंने उसे आप तक पहुंचाया, ठीक है। तो उस कविता को रिसीव करने वाला सबसे पहला व्यक्ति मैं हूं। तो सबसे पहले वो कविता मुझे अच्छा करे। अगर वो मुझे अच्छा नहीं कर रही है तो मानकर चलिए आगे जाके भी अच्छा नहीं करने वाली।
बहुत सुंदर,
इसलिए कविता रचने वाला अगर खुद नहीं बदल रहा अपनी कविता से और दुनिया को बदलने की बात कर रहा है, तो ये सिर्फ एक मजाक है, यूटोपिया है, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं। ये इस बात को इसी कविता में कहने की कोशिश की, पता नहीं कैसा उसमें आया है, देखता हूँ ना कि पूरी कविता नहीं पढ़ूंगा, बीच बीच में टुकड़े हैं कुछ जिसे सुनाता हूँ मैं इसमें से कि कविता की जिसे तुलसी की वाणी और कबीर की बाणी में सुना था, कविता की जिसे तुलसी की वाणी और कबीर की बाणी में सुना था, जिसे गाया था नानक और सूर ने भी, मीरा के साथ विद्रोहिणी हुई तो लाकर बंद कर दी गई इस छोटे घुटन भरे कमरे में, कि जिसने तोड़े थे व्याकरण के नियम, अपनी लय को अपना रास्ता दिया और आपत्तियों पर ठहाका लगाती हुई निकल गई थी जो सदियों की यात्रा पर सारे रास्ते इसी कमरे की ओर आए, यहीं ठहरे। कविता आकर के बंद हो गई है एक कमरे में, बंद खिड़कियों से अंदर नहीं आ सके शब्द, दरवाजों की झिर्रियों में अटके रह गए संवाद, रोशनदानों से सिर पटकती रही संवेदनाएं, टोकती रही, रोकती रही वर्जनाएं, उधर मत जाना, उस कमरे में बंद है एक कविता। यहां तक आ गए हो तो थोड़ा आगे बढ़ाओ, एक बार झांक लो भीतर, तुम्हारे पास नहीं है कमरे की चाबी, पर दरवाजा थपथपाने पर कोई प्रतिबंध नहीं है। कोई जवाब आए भीतर से तो सुनना ध्यान से, कहना उसे अपनी कविता में, अपनी कविता को कविता न समझे जाने का खतरा उठाकर भी। यहां इस आंगन में आसमान साक्षी है, पृथ्वी की शपथ और जल का सानिध्य, तुम्हारे भीतर जो उफनता है संकल्प वह कविता से बड़ा है। कमरे में झांकना पहली कोशिश है और खोल सकने जितना साहस तुम्हारी आखिरी परीक्षा। विफलताओं के शास्त्रीय उदाहरणों से भयभीत मत होना। अंतिम जो इसका मैसेज जो इस कविता का है, यह विश्वास बहुत बड़ा है, जो बंद है उसे मुक्त करना। अगर मुक्ति में कविता नहीं है तो कहीं नहीं है, और कविता में अगर मुक्ति नहीं है तो कविता की जरूरत क्या है?
बहुत सुंदर। कविता में अगर मुक्ति नहीं है तो कविता की ज़रूरत क्या है?
तो कविता की जरूरत हम अपनी जो वर्जनाएं हैं, अपने जो ऐषणाएं हैं या अपनी जो क्षुद्रताएं हैं, अपना जो छोटापन है, उससे हमको कविता मुक्त करे। ये कविता का एक व्यापक उद्देश्य है। पहले हमको मुक्त करेगी तो वो दुनिया को क्षुद्रताओं से मुक्त करेगी।
बहुत सुंदर।
ये बहुत अच्छी बात बीच में आपने कविता के आखिर में तो ये कही ही आपने, लेकिन ये जो सुंदर बात कही है कि चाबी तुम्हारे पास नहीं है, लेकिन थप थपाने पे, दरवाज़ा थपथपाने पे कोई मनाही भी नहीं है। ये कितना सुंदर एक कॉन्सेप्ट है लाइफ के बाकी सारे चीज़ों के लिए भी। आप इसको कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं और युवा पीढ़ी के लिए तो ये ख़ास बहुत बड़ा संदेश दिया है आपने कि चाबी चाहे तुम्हारे पास नहीं है, लेकिन फिर भी दरवाज़ा थपथपाने पे कोई परिवत प्रतिबंध नहीं है। आ, माया जी, आप आपका शायद प्रेम विवाह हुआ था?
सभी विवाह प्रेम विवाह ही होते
नहीं, मैं मैं कुछ उस पार जाना चाहूँगा कि उस प्रेरणा को आ, के बारे में बात करना चाहता था।
देखिए, वो एक सामाजिक चीज़ें हैं कुछ तो। प्रेम विवाह का मैं हमेशा ये मानता हूँ कि किसी भी विवाह में प्रेम एक अनिवार्य शर्त है। वो प्रेम पहले भी होता था। ये थोड़ा अजीब लग सकता है सुन करके कि पहले तो प्रेम विवाह नहीं होते थे, लड़का लड़की एक दूसरे को देखते भी नहीं थे, लेकिन बिना देखे भी प्रेम तो होता था। कहीं भीतर प्रेम रहता था, है ना? जिसने नहीं देखा एक दूसरे को, उसके मन में शायद ज़्यादा प्रेम रहता होगा, है ना? अब वो देख लेते हैं, मिल लेते हैं, साथ घूम लेते हैं, तो एक थोड़ा प्रेम को व्यक्त कर लेते हैं। तो उस समय प्रेम व्यक्त नहीं किया जाता था, पर वो प्रेम तो रहता था। इसलिए हर विवाह में प्रेम एक अनिवार्य शर्त है। अगर प्रेम नहीं है तो वो विवाह वैध नहीं है।
वैध नहीं है, बिल्कुल आपकी बात सही है, लेकिन उस साथ का, उस जीवन साथी का आपके इस सारी जर्नी में, आपके इस लेखन पर, आपके इसमें कैसा क्या रहा?
तमाम लोग जो साथ आए, चाहे वो दोस्त हों, चाहे वो परिवार हो, चाहे वो पत्नी हो, बच्चे हों, या अभी भी जो दोस्त और अग्रज भी, अनुज भी, सभी सभी का कहीं ना कहीं हमारे साथ असर प्रभाव रहता है। पत्नी का असर मैं इस रूप में कह सकता हूँ कि मुझे कुछ अच्छी भाषाएं सीखने का मौका मिला, कुछ अच्छे और कुछ दिमाग खुला, है ना, कुछ चीज़ों को लेकर के जो हमारे अपने रिजर्वेशंस थे, कुछ अपना नज़रिया जो तंग नज़रिया था उसको शायद विस्तार मिला, जिसका असर कविता और साहित्य पर भी दिखेगा, निश्चित रूप से दिखेगा। थोड़ा महिलाओं को, स्त्रियों को हम लोग पहले शायद एक अलग दूरी से देखते थे, लेकिन जिस निकटता से आप पत्नी के साथ अगर जुड़ते हैं तो उससे आप स्त्रियों के प्रति आपके नज़रिए में बदलाव आता है। मैं अभी आपकी एक पोस्ट देख रहा था, आपने एक दिन लिखा कि एक समय के बाद में जब कोई जीवन साथी आकर के आपसे पूछता है कि आप दवाई ली क्या, तो वो शायद आई लव यू कहने से भी ज़्यादा होता है। तो बिल्कुल वही बात है। दरअसल हम कितना जुड़ जाते हैं कि फिर वो शब्द बीच में से जाने लगते हैं, शब्दों की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं रह जाती, शब्दों के मायने बदलने लगते हैं और सब कुछ एक दूसरे के साथ जुड़ जाता है। तो निश्चित रूप से सभी का असर उस कविता साहित्य पे रहा और वो रहेगा। तमाम मित्रों का भी यही मैं कह सकता हूँ कि मित्र भी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं प्रभावित आपको करते हैं। अल्टीमेटली वही बात वहीं पे आ जाएगी कि हम बाहर से ही तो ग्रहण कर रहे हैं। बाहर का मतलब जहाँ हम रहते हैं, जिस आसपास में हम रहते हैं, जिस परिवार में, जिस समाज में, जिस दुनिया में, जिन लोगों के बीच में, वहीं से तो ग्रहण करेंगे।
जी। और धन्यवाद आज माया जी का साहित्य के बारे में, हिंदी कविता के बारे में, किताबों के बारे में इतनी सुंदर बातें करने का। माया जी, वास्तव में तो जो आपके पास यहाँ जो लिखा हुआ है, शायद आपका जिस्म, आपकी रूह उसी में बसती है कि ये जिस्म है, ये तो एक दिन खाक हो जाएगा, फ़िलहाल किताबों में मिलूँगा मैं तुमको। ये होश नुमानी साहब का जो आपने यहाँ पर पोस्टर लगाया हुआ है, ये शायद आपकी ज़िंदगी की फ़िलॉसफी है। आज बहुत अच्छा लगा, हम आगे भी आपसे मिलते रहेंगे CityLive के dialogue सीरीज़ में। धन्यवाद।
बहुत।